इन दिनों सीम नितेश कुमार अगामी लोग सभाचुनौव की तैयारी में जुटे हैं और इसको लेकर कई नेताओं से मल रहे हैं और इसी क्रम में सीम नितेश कुमार कल ओडिसा के सीम नवीन पटनाएक से मुलाकात हुई इस दौरान मिशन दो जार चौबिस को लेकर वहीं आपको बता रहे कि 11 माई को सीम नुबई जा रहे हैं जायन से पिनेता श्रत पवार उधब ठाकने सिम लेकर भी पीजेपी ने तर्ज कसा है जायनास्ता करने जाते हैं यहां से कटे जाते हैं कि विरोधी दल को यह करेंगे यहां जाकर वो भुला जाते हैं यहां के मुकमंत्री ने प्री अप्ताश यहां के लोगों के सेवा के लिए यहां बनाने के लिए जमीन दिया तो इस पर सियासी बयान वाजी भी शुरू हो गई है कुछ राजनतिक दलों की रियाक्शन भी आ रहे हैं आईगे आपको सुन बाते हैं विपक्षी एक जुड़ता का नाम सुनते ही भाजपा के नेताओं के पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है एक तरफ तो यह लोग दावा करते हैं कि इन्हें अपने संगठन अपने चेहरे अपनी कार्यप्राली पर इतना भरोसा है लेकिन जैसे ही नितीश कुमार जी की मुलाकात विपक्ष के प्रोमिनेट नेताओं से होती है इन लोगों की बेचैनी बढ़ जाती है नितीश कुमार जी अपनी मुहीम में लगे हुए है लगातारों की मुलाकात देश के प्रमुख विपक्षी नेताओं से हो रही है आने वाले समय में सकरात्मक संदेश दिखाई पड़े अब भाजपा के लोग लागदावे करने इन्हें पता है कि इन्होंने जनता से किये वादों को पूरा नहीं किया है आने वाले चुनाव में जनता इन्हें सबक सिखाए ले नितीज कुमार जी जिस तरह से मजेवे तर तरीके जानते हैं और आपको यह जानकारी है कि विपक्षी एकता कि मुहीम को लेकर नितीज कुमार जी आगे बढ़ रहे हैं वह सब लोगों से मिल रहे हैं तो अब कहीं मिलेंगे हैं अचानक से किसी दोस्त से इतना फ्रेम हो गया लोग मिलने के लिए अच्छी बात ह वो भी अपना एक है जीवन का रविया है लेकिन कहीं ने कहीं जब दो राजनितिक आपसे मिलते हैं तो कुछ तो बाते होती हैं तो ऐसे तो कुछ तो लोग कहेंगे लोगों काम है कहना आज मुख्यमंत्री जी चाहे जो भी कहें लेकिन जातो रहें विपक्षी एक्ता के लिए और जिनसे भी वो मिल रहे हैं लेकिन सबसे एक बात समझने की है कि माने मुख्यमंत्री जी ये क्यों नहीं कह रहे हैं कि हम जो है विपक्षी एक्ता करने के लिए जा रहे हैं तो इससे अधी हम इस बात को अपने तरह से सोचते हैं तो लगता है कि उन्हें कहीं न कहीं इस विपक्षी एक्ता पर संदेह है और इसी संदेह के कारण वो खुल के इस बात को आम लोगों के सामने नहीं रख रहे हैं मारेनी अमुक्य मंत्री नितिश कुमार जी ओडिसा गए ओडिसा में वो अपने सिपा से लारों के साथ गए लेकिन वहाँ पर नवीन पतनायक जी ने जिस तर्च पर राजनेतिक चर्चा से सीधा तौर पर मना कर दिया और वो ये बतलाता है कि कहीं न कहीं नितिश कुमार ज अजिकल ये बोलते वे बचते वे नजर आए कि ये मित्रे हैं और मित्र के नाते उनसे नवीन पतनायकी से मिलने आए हैं लेकिन नवीन पतनायक जी ने साफ कर दिया कि वो फिलहाल किसी बी ऐसे गड़बंदन के साथ नहीं है जिसको मजबूत करने की कवायत में नितिश लग गए हैं और कुछ राजनिती की बाते हैं सब कुछ कैमरा के सामने खोलने की जरूरत नहीं है अरे चौबिस का इंतजार कीजिए न जुमले बाजो पत्ता साफ हो रहा है मान्ये मुखमंत्री जी अपने कार में काफी आगे बढ़ गए हैं आप शान्त रहें पत्तना से रुपेंदर स्रिवास्तव लाइब जुड़ चुके हैं रुपेंदर सबसे बड़ी बात ये है कि देखे मुलाकात हो रही है और वाजिब सी बात है इस पर सियासी माईने भी निकल कर सामने आ रहें लेकिन बीजेपी जमकर निशाना साथ रही है गल मुलाकात निश्टित किया गया है और वहाँ पर मुलाकात करेंगे इसके बात कल मुंबई जाएंगे और मुंबई में जो है वह मुलाकात करेंगे तो तमाम जो विपक्षि दलख के निताहुं से उनकी मुलाकात हो रही है इसे महीने एक समय 니दारित किया जा रहा है और पटड नमे जो है बिपक्षि जो दल के नेता है उनकी बैत्ठक Ch Анथ वाली है समय जो है निर्धारित नहीं किया गया है लेकिन जिस तरह से बीजेपी निसाना साथ रही है और समरार चौधरी ने जिस तरह से निसाना साथ है उसको लेकर राजिती जरूर हो रही है और समरार चौधरी नहीं बीजेपी के तमाम नेता जो है वो मुखमंतरी पर नि की बात हो उस तमाम जो फ्रंट बने है चाहिभी पक्ति ये दल एकता को एक जूट करने की बात हो रही थी वो लाश्ट समय में जाती है तो तमाम चीज़ों जो है बिखर जाती है और यही कारण है कि बीज़ेपी लगाता अने तुसकी मार पर जो है निसाना साथ रही है जी बिल्कुल आज जो मुलाकात होना है आज जाडखन के मुख्यमंतरी हिमन सोरेन से मुलाकात होगी रुपेंदर आज के मुलाकात की क्या कुछ माईनी क्या आज जो मुलाकात होगी उस पर ये कहा जाएगा बात में कि ठीक है ये जो मुलाकात हुई है ये कही न कहीं एक और ये फ्रंट को मिलाने की बाद क्योंकि आपको याद ही होगा कल जो हुआ नवीन पटनाएक से मुलाकात हुई तो ये कहा गया कि ये बस ऐसे ही आपचारिक मुलाकात है और इसे लेकर ही तो बीजेपी निशाना साथ रही है देखें नवीन पटनाएक ने अपने बयान से ही सारवी चीजों को बता दिया था और उन्होंने साथ तवपतर पर कहा दिया था कि वैसी चीज़े नहीं हुए और जिस तरह से तो आज मुलाकाट कीजा है तो आज मुलाकात खास इसलिए हो सकती है कि वह है वह साथ दे रहे हैं तो मुलाकाद जो है सकरात्मक मुलाकाद होगी लेकिन कील घट पहुर पर शाप तुर पर इस तरह कि नंविन पटनायक है ने बयान दिया और उफेंर्ड हम जो मुका मिल गया और एक लिविश्यी खन उसकुमार पर पर दोoser है निसानः साध रहें और सबसे बड़ी बात यह है कि आज जो मुलाकात होनी है जहारखन के मुख्यमंत्री हिमान सोरिंट से मुलाकात होगी अब इस मुलाकात के बाद क्या कुछ निकल कर सामने आता है यह तो बगती बताएगा लेकिन आपको बता दे कि लगातार मुखी मंतरी नितेश कुमार एक तरफ विपक्ष को एक जुठ करने की कवायद में जुठे पूरे